What's up guys, this is Narry Gaur and you are watching Heavy 8. तो आज हम लगाने वाले हैं लेग्स। तो लेग्स की हमारी पहली एक्सरसाइज होगी barbell squats. तो उसके लिए बेल्ट ज़रूर टाई अप करें, ये बहुत ज़रूरी है। जब भी हम squats लगाएं तो हमारी बैक को सपोर्ट करेगा। तो इसमें हमें देखिए barbell squats जब हम लगाएंगे तो ये हमारे शोल्डर विड्थ के अकॉर्डिंग अपने पैर रखेंगे यहाँ पे हम, और नीचे हमें जाना है 90 डिग्री तक तो एटलीस्ट जाना ही है, और उससे थोड़ा नीचे जा सकते हैं तो भी चलेगा, लेकिन उससे ऊपर जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ पे हमारे जो क्वाड्रिसेप्स हैं वो यहाँ पे हमारे ट्रेंड हो रहे हैं, हमारा यहाँ पे ग्लूट्स हमारे इन्वॉल्व हैं। तो ये बहुत ही एक ज़रूरी एक्सरसाइज है barbell squats अगर हम लेग वाले डे में लगाएं तो। तो इसके हमें आठ रैप निकालने हैं। हर एक रैप में, हर सॉरी हर एक सेट में हमें वेट को इंक्रीज़ करना है और हर सेट में वेट रेपिटेशंस आठ निकलेंगी। अपना वेट उसी अकॉर्डिंग पिक करें कि आप पहले से दूसरे में जब शिफ्ट करें तो वेट को इंक्रीज़ करें, और जब दूसरे से तीसरे में शिफ्ट करें तो भी वेट को इंक्रीज़ करें। और तीनों के तीनों सेट में आठ रैप निकालने ज़रूरी हैं। आठ से कम रैप नहीं निकालने हैं, ये ज़रूर ध्यान दें। आपको किसी भी तरीके से आठ रैप हिट करने ही करने हैं। तो इसी से आपकी जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ेगी, आपके मसल को जो गेनिंग आनी शुरू होगी, वो मसल pump होगा अच्छे तरीके से, तभी उस मसल को गेन होना शुरू होगा, तभी वो मसल जब आप उस पर अच्छे से लोड लाएंगे। उसके बाद हमारी जो दूसरी एक्सरसाइज है वो हमारी यहाँ पे लेग प्रेस है, जो कि हम लगा रहे हैं। नॉर्मल अपना ग्रिप है जो हमारे वो वाइड रहेगा इसमें। तो अगर ये हमारा इसमें देखिए ग्रिप वाइड है, आप देख सकते हैं। तो जब वाइड ग्रिप है तो हम इनर थाई को यहाँ पे हम अपनी थोड़ा ट्रेंड कर रहे हैं, अपनी इनर थाई पे जो हमारा टेंशन है वो ज़्यादा है। और यहाँ पे हमारा मोटिव भी वही है कि हम हमने squats में अपना क्वाड्रिसेप्स ट्रेंड किया तो हम अपना लेग प्रेस के ऊपर अपनी इनर थाई को हम हिट कर रहे हैं।
तो सेम रहेगा, इसमें भी हमें आठ रैप निकालने हैं, heavy weight है तो heavy weight आठ रैप निकालेंगे तीन सेट में, और तीनों ही सेट में आठ रेपिटेशन लगानी है, हर सेट में वेट इंक्रीज़ होगा। इसके बाद हमारी जो तीसरी एक्सरसाइज है वो, वो है सुमो squats. यहाँ पे मैं बारबल से लगा रहा हूँ, आप चाहें तो इसको थोड़ा इजी करने के लिए आप डंबल से लगा सकते हैं, लेकिन बारबल से ये थोड़ी एडवांस है। तो यहाँ पे देखिए बारबल हमें सेम डेडलिफ्ट जिस तरीके से हम लगाते हैं उसी तरीके से लगाना, लेकिन ये ग्राउंड पे टच नहीं करेंगे हम। डेडलिफ्ट में हम वेट को डेड कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे वेट डेड नहीं होगा और हमारे जो फुट है उस वो बाहर की तरफ पॉइंट करेंगे और नी हमारे फुट से बाहर नहीं जाएंगे, हमें नीचे जाना है। ये एक्चुअल में हमारे जो हिप्स की और साथ में हैमस्ट्रिंग की एक्सरसाइज है, ये हमारे बहुत ही अच्छी एक एक्सरसाइज है ये हमारी हैमस्ट्रिंग और हिप्स के लिए पीछे। तो इसको लगाएं यहाँ पे और आठ रैप यहाँ, यहाँ पे हमें सेम निकालने हैं। जैसे कि हम हमारे प्रोग्राम है heavy eight, तो इसमें हम आठ ही रैप हिट कर रहे हैं heavy weight के साथ में, तो वही हमारा फोकस है। इसमें देखिए अपनी बैक को स्ट्रेट रखना है, सेम एज जैसे डेडलिफ्ट हम लगाते हैं, बैक हमारी ड्रॉप नहीं होगी, हमें वेट कैरी करना है आर्म्स के थ्रू और सीधा पिक करना है यहाँ पे। तो पोस्चर बहुत सही होना ज़रूरी है, गलत लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है, तो उसमें ध्यान दें क्योंकि इंजरी के चांसेस रहेंगे अगर आप गलत लगाते हैं तो। हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज है हाई नी। यहाँ पे हम टेबल पे ये लगा रहे हैं, तो इसमें देखिए आपने करना क्या है कि टेबल के ऊपर एक लेग रखने के बाद, जैसे कि वीडियो में देख सकते हैं, आपको ऊपर जाना है और अपनी नी को ऊपर हाई लेके जाना है चेस्ट के पास में। तो जैसे सेम हाई नी हम करते हैं उसी तरीके से इसको करेंगे, पहले एक लेग पे फिर अल्टरनेट लेग पे, तो दोनों लेग से हमें इसको करना है। यहाँ पे हमारा जो मसल इन्वॉल्व हो रहा है वो हमारा क्वाड्रिसेप्स इन्वॉल्व है पूरा, अब हमारा यहाँ पे ग्लूट्स इन्वॉल्व है, ये सेम यहाँ पे हमारा काफ्स भी इन्वॉल्व है। तो ये होल लोअर बॉडी एक्सरसाइज है, ये बहुत ही ज़रूरी एक्सरसाइज, बहुत ही कम मतलब कम्प्लीटली लोअर बॉडी एक्सरसाइज है। तो ये बहुत ही काम की एक्सरसाइज आपके लिए रहेगी अगर आप इसको शेड्यूल में अपने ऐड कर देते हैं लेग की, तो किसी भी शेड्यूल के साथ में ये heavy weight में तो आपको लगानी ही लगानी है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से परफॉर्म करना है। इसमें रेपिटेशंस थोड़े चेंजेस होंगे क्योंकि यहाँ पे क्या करना है कि हमें आठ से दस रैप रैप लग, निकालने हैं और तीन सेट लगाएंगे सेम जैस जिस तरीके से हमारा वर्कआउट चल रहा है उसी तरीके से जो प्रोग्राम है उसी तरीके से रहेगा, उसी तरीके से चलेगा। आठ रैप, तीन सेट और वेट हमेशा इंक्रीज़ करते रहेंगे तीनों सेट में।
और इसी के साथ में देखिए अपने डाइट और पानी को ज़रूर ध्यान में देना है कि पानी पीते रहना है। उसके बाद हमारी जो लास्ट एक्सरसाइज है जो कि leg workout की रहेगी हमारी, वो है काफ रेजेस। और यहाँ पे सीटेड काफ रेजेस हम लगा रहे हैं। तो यहाँ पे जिसकी gym में आपकी, आपकी अगर gym में सीटेड काफ रेज की मशीन है तो आप उस पर लगाएं, यहाँ पे नहीं है तो हम स्मिथ बार का यूज़ कर रहे हैं, स्मिथ मशीन का। और यहाँ पे जब हम वेट को ऊपर लेके जा रहे हैं तो अपने गैस्ट्रोनीमियस मसल को हम एक्टिवेट कर रहे हैं काफ्स के। और जब नीचे जाएंगे तो हम यहाँ पे अपने सोलियस मसल को एक्टिवेट कर रहे हैं। तो ये दोनों हमारे जो दो मसल हैं काफ्स के, उन दोनों के लिए ये हमारी एक्सरसाइज है। इसको लगाना है आपने सीटेड काफ रेज, अगर आपकी gym में है तो उस पर लगाएं, नहीं तो फिर इस तरीके से आप इसको लगा सकते हैं। आप चाहें तो सीटेड डंबल काफ रेज भी लगा सकते हैं। तो आपको आठ रैप लगाने हैं heavy weight से तीन सेट में। तो आज की वीडियो में इतना ही, साइन ऑफ।